आज हम रोग या डिसीज के बारे में बात करेंगे तथा रोगों के प्रकार संक्रामक रोग और असंक्रामक रोग के बारे में विस्तरत चर्चा करेंगे हम अपने आसपास व्यक्टियों को किसी ना किसी रोग से पेरित देखते हैं जैसे टीवी, कैंसर, डाइबिटीज, मलेरिया, चिकन पॉक्स, ब्लड पेशर आदी रोग अर्था आस्वस्त होना प्रायम शरील के पून रूपें कारे करने में किसी प्रकार की कमीता होना रोग कहलाता है और जिस व्यक्तियों को रोग होता है वह रोगी व्यक्ति कहलाता है तो आईए आज हम रोग के बारे में तथा रोगों के प्रकार संक्रामक रोग और असंक्रामक रोग के बारे में डिसकस करेंगे रोग या डिसीज शरीर के किसी अंग या उपांग की सरचना का बदल जाना या उसके कार्य करने की शमता में कमी आना रोग कहलाता है रोग शब्द का मूल शब्द व्यथा है जिसका अर्थे रुकावट अर्था अच्छे स्वास्थ में रुकावट उत्पन होना ही रोग है दूसरे शब्दों में शरीर में विकार होना ही रोग कहलाता है रोग के प्रकार, types of disease रोग को उनकी प्रक्वती तथा कारणों के आधार पर दो वर्गों में विभक्त किया गया है रोगों के प्रकार पहला होता है जन्मजाद रोग और दूसरा होता है उपार्जित रोग उपार्जित रोग को पुनह दो भावों में या दो प्रकारों में बाटा गया है संक्रामक रोग और असंक्रामक रोग आईए हम रोग के प्रकार के बारे में विस्तरत चर्चा करें जन्म जात रोग किसे कहते हैं? जैसा की नाम से ही स्पष्ट होता है कि वे रोग जो जन्म के समय से ही शरीर में होते हैं उन्हें जन्म जात रोग कहते हैं ये रोग उपापचे या विकासी आनिमित्ताओं के कारण पहलते हैं दूसरा है उपारजित रोग वे रोग जो जन्म के पश्चात विविन्द कारकों के कारण उत्पन होते हैं उन्हें उपारजित रोग कहते हैं उपारजित रोग को उन्हें दो प्रकार होते हैं संक्रामक रोग और असंक्रामक रोग संक्रामक रोग संक्रामक रोग का ताथ पर एसी रोगों से हैं जो एक इंसान या जीव से दूसरे इंसान या जीव में फेलते हैं इस प्रकार के रोग किसी ना किसी रोग जनितकार को जैसे प्रोटोजोव, इस्ट, वैक्टेरिया, वाइरस आधी के माध्यम से एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में पेल कर उसे संक्रमित कर सकते हैं मलेरिया, टाइपाइट, चेचक, इंफिलेंजा, आधी संक्रमक रोगों के उधारण हैं आईए हम प्रमुक संक्रमक रोग और उनके लक्षनों के बारे में जाने टाइपोईड टाइपोईड यह साल मुनेला टाइपोसा नामक जिवारू से होता है यह रोग पाने की गंदगी से खरता है इसमें रोगी की प्लिया और आत्र योजनी रंतियों बर जाती है रोगी को तेज बुखार रहता है और सिरदर्ग बना रहता है दूसरा संक्रामक रोग है टूबर क्लोसिस यह एक संक्रामक रोग है जो माइको बैक्टेरियम टूबर क्लेसिस नामक जिवारू के कारण उत्पन होता है इस रोग के जिवानू मुँ से थूपते समय या चूमने से प्रसारिद होते हैं या फैलते हैं इस रोग के लक्षन है ज़र यानि बुखार रात्री में पसीना आना बूख में कमी मुना शक्ती वबजन में कमी आना तथा पाचन और तंत्री का तंत्र में गरबड़ी आना ये इसके प्रमुख लक्षन है तीसरा संक्रामक रोग है हेजा हेजा विद्रियो कॉलेरा नामक जिवानू के कारण होता है और मक्षियों द्वारा फैलता है इसमें रोगी के शरीर में जल की कमी हो जाती है तथा रख्त का संचार धीमा पड़ जाता है उल्टी दस्त के साथ शरीर का सारा पानी निकल जाता है जिससे शरीर में पानी की कमी आ जाती है चोथा संक्रामक रोग है एज एक्वाइड इमिनू डिफिशियंसी सेंड्रोम का शंशित रूप है यह रोग विशानू के कारण होता है यह विशानू HIV अर्था यूमन इमिनू डिफिशियंसी वाइरस है इसमें रोग योन संबन्दों के कारण रप्ता धान में अन्यमित्ता से और नशीले पधातों के अतिदिक सेवन करने से एच स्पलता है चेचक यहाँ एक अत्यंतिस शंक्रामक रोग है जिसका संक्रमन एक अतिशुक्ष्न विशानू के कारण होता है इस रोग सेग्रसित रोगी को सर्व प्रथम सिर्ट, टीट, कमर और बाद में सारे सरीर में जोरों का दर्द होता है और बाद में लाल-लाल दाने निकल आते हैं छटा संक्रामक रोग है बलेरिया यहाँ रोग प्लाजमोडियम नामक परिजीवी प्रोटो जोवा से होता है प्लाजमोडियम मादा एनापिलीज मच्छर है जिसके डंक द्वारा मनुख्षे के शरीर में यहाँ पहुच कर उसे रोगी कर देती है इस रोग में जारे के साथ साथ दुखार आता है अर्थात खंड के साथ दुखार आता है और लाल रुदियारू नस्ट हो जाते हैं तथा रक्ष में कमी आ जाती है आईए अब हम असंक्रामक या असंचरणी रोगो के बारे में बात करें जो रोग संक्रमित व्यक्ति या रोगी से स्वस्थ व्यक्ति को स्थांतरित नहीं होते हैं उन्हें असंचरणी या असंक्रामक रोग कहते हैं जैसे मदू में अर्था डाइबिटीज, जोरो का दर्द, कैंसर, प्रदै रोग आदी और संक्रामक रोग निम्न पकार के होते हैं रासित रोग यह विबिन शारिरिक अंगों से नश्ट होने से उत्पन्न होते हैं जैसे रदे रोग, पीनता जन्न रोग यह विबिन पधार्तों की कमी से उत्पन्न होते हैं जैसे रिकेट्स, मारसमस, पेलग्रा, आदी प्रत्युजर्टा या एलर्जी एलर्जी यहां किसी पधार्थ के प्रती अती सम्वेधन शेल्टा के कारण होते हैं अनुवालशिक रूर यहां अनुवालशिक कारपों के कारण होते हैं जैसे वर्णांदत्रा, हीमोफीलिया, आदी और लास्ट है जन्मजात्रोग इन रोगों का आक्रमन गर्भावस्था के दोरान ही हो जाता है जैसे होट काकटना, वीदीर में तालूं और पाउं का फिरा होना आदी जन्मजात्रोगों के उधारण है जन्मजात्रोग निशेचित अंडारू की गुर्ष उत्री सर्चना में कमी या गर्भाव शय इस्थिती शिशू पर आघात पहुचने के कारण होता है गुर्ष उत्रों में असंतुलन के कारण बुबलिज्म, रदय विक्रती के कारण नील शिशू का जन्म तंत्रीकात की असंबननिता के कारण स्थानिक अंधरांगता आधी जन्मजात्रोग है थैंक्चू